बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं kitchen with Dana Pani। और आज जैसा कि आपको फ्रूट नज़र आ रहे हैं यहाँ पर, तो मैं बना रही हूँ बहुत ही मज़ेदार और सिंपल सी fruit chaat. इतनी सिंपल कि आप खुद हैरान होंगे कि इस fruit chaat इतनी सिंपल तरीके से भी बन सकती है। तो इसमें सीजनल जो भी फ्रूट आपको मिले आप वो ले लें। तो मैंने यहाँ पे लिया है गर्मा, यहाँ पे पपीता, anar, सेब, केले, कीवी फ्रूट और दो तरह के अंगूर। और इसके अंदर हम डालेंगे लेमन जूस, वही घर का पिसा हुआ चाट मसाला जिसकी रेसिपी ऑलरेडी आपको दे चुकी हूँ। इंतहाई लाजवाब चाट मसाला है ये। इसका अंदाज़ा मुझे इस चीज़ से लगता है कि मेरे हस्बैंड का फेवरेट है और मुझे लगता है जो चीज़ उन्हें पसंद आ जाए ना वो वाकई ही अच्छी होती है। और यहाँ पे मैंने तीन टेबल स्पून के करीब मैंने भर के ली थी चीनी और उसे मैंने पीस लिया था। बस सिंपल सी चीज़ें हैं और झटपट बन जाएंगी। और ज़रूरी नहीं कि इतने फ्रूट होंगे तो fruit chaat बनेगी, जस्ट एक फ्रूट से भी ये चाट बन सकती है। खाली अगर केले कट करें, चाट मसाला उसमें चुटकी डालें, एक टेबल स्पून भर के चीनी पिसी हुई डाल दें, लेमन जूस निचोड़ें, उसको थोड़ा सा टॉस करें तो आपकी केलों की चाट बन जाएगी, केले और सेब की बन जाएगी। अमरूद डाल लें, दो से तीन फ्रूट हैं तो डाल लें, दो हैं तो डाल लें, एक है तो डाल लें। मतलब कहने का मकसद ये है कि ज़रूरी नहीं है कि इतना बड़ा प्लेटर होगा तभी आपने fruit chaat को तैयार करना है, ये तो जस्ट आपको दिखाना है। तो इतने सारे मेरे पास तो दो फ्रूट होते हैं तो मैं घर में दो फ्रूट से बारह महीने हमारे घर बनती है। तो जस्ट केले भी घर में आ जाएँ तो चाट के बगैर नहीं खाते, सेब आ जाएँ तो दो फ्रूट हों, तीन हों, तो हम रेगुलर में यानी कि बच्चे और मेरे हस्बैंड जो है चाट ही बननी भी ज़्यादा शौक़ से खाते हैं। तो मैं चले मैं आपको बना के दिखाती हूँ और उसे कट करती हूँ, एक बॉल में डालती हूँ उसे कट करके। देखिए जी, यहाँ पे मैंने सारे फ्रूट्स कर लिए हैं कट। और अब मैं एक लेती हूँ बड़ा बॉल और इसके अंदर हम डालते हैं ये सारे फ्रूट्स। इसमें है ये केले, पपीता, ये गर्मा, खरबूजा भी ले सकते हैं आप इसकी जगह। ये है सेब, और ये ग्रीन अंगूर और काले वाले और कीवी फ्रूट, ये सारा कुछ इकट्ठा ही है इसमें। माशाअल्लाह अल्लाह ताला की देखें नेमतें हैं, कितने रंग के उसने फ्रूट्स, फल, सब्जियां बनाई हैं और एक ही ज़मीन से सब रंगों के फल और उनका जायका अलग, टेस्ट अलग, उनके जूसेस देखें तो इन चीज़ों को देख के अंदाज़ा होता है कि हमारा रब कितना गफ़ूर रहीम है। और फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, और हम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को ठुकराएंगे। तो ये देखें, ये तीन टेबल स्पून मैंने इसमें भर के चीनी के डाल दिए और ये चाट मसाला एक टेबलस्पून। साथ ही हम इसमें डाल देंगे जूस, ये देखें लेमन जूस। अब इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। कुछ लोग इसमें डालते हैं जी खुबानी की चटनी बना के डालते हैं जी, इसका बड़ा अच्छा जी पेस्ट बनेगा। बिल्कुल भी कोई चीज़ डालने की ज़रूरत नहीं है, ये सिंपल चाट जो है वो इसी तरीके से बनेगी। थोड़ी देर इसको छोड़ दें, ये अपने जो फ्रूट्स का जूस निकलेगा ना इसके अंदर, तो वही इसके अंदर इतना मज़ेदार फ्लेवर, इतनी प्यारी इस टाइम खुशबू फैली हुई है पूरे किचन में। ज़्यादा फ्रूट्स होंगे इसके अंदर, आप अमरूद डाल सकते हैं। अभी आड़ू नहीं मार्केट में आए, आड़ू भी इसमें मज़े के लगते हैं। और अभी जो फ्रूट्स के बादशाह बादशाह सलामत हैं <laughs> आम, वो नहीं आए, वो तो सब चीज़ों पे हैवी हैं। आम डालेंगे तो क्या बात है इसको फिर तो इसकी। ये देखें, ये अभी से इतनी ग्लेजी लग रही है ना इसके अंदर, ये देखें कितना ग्लेस है। तो थोड़ी देर बाद ये हल्का हल्का पानी छोड़ देंगे और इनका अपना जूस बन के तैयार हो जाएगा। तो ये बड़े मज़ेदार सी देखें fruit chaat हो गई है तैयार। तो मैं इसे करती हूँ डिश आउट। ये देखें जी माशाल्लाह से कितनी मज़ेदार सी सिंपल सी fruit chaat हमारी हो गई है तैयार। और यहाँ मैंने खजूरें ली हैं, इसके लिए निकाल दिए हैं मैंने बीज, और बीज की जगह मैं इसमें रखती हूँ एक एक बादाम, और बादाम के साथ हम इसको अफ्तारी में इस तरह सर्व करेंगे। स्पेशल गेस्ट आएँ, स्पेशल तरीके से उनको ट्रीट किया करें, तो थोड़ा सा थोड़ी सी इस तरह की स्पेशल एफर्ट किया करें। इसमें मलाई भी भर सकते हैं आप, कोई और ड्राई फ्रूट्स भी कट करके भर सकते हैं। तो ये देखें इसमें आप इस तरह बादाम लगा दें, तो जब मेहमान खाएं तो गुठली निकालने की ज़हमत ना करनी पड़े उन्हें, उसकी जगह उनको बादाम ही मिल जाए। तो मैं उम्मीद करती हूँ आपको मेरी रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। बहुत सिंपल, बहुत आसान, आप भी अपने अपने घरों में इस तरीके से ज़रूर बनाएं। अपना ख्याल रखें, अपने बच्चों का ख्याल रखें, स्पेशली अपने बुज़ुर्गों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। और रेसिपी पसंद आई उसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और सब्सक्राइब कर लिया करें। जस्ट एक बटन प्रेस करना होता है बिना किसी ख़र्चे के, कहीं जाए बगैर। और इसी के साथ अपनी दुआओं में मुझे भी याद रखें और इसी के साथ मुझे दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।